Hello friends, welcome again. I am Shivam Pandey again with a new topic, glucose tolerance test GTT and Mantoux test. ये जो दो इम्पोर्टेंट टेस्ट है ये बहुत इम्पोर्टेंट टेस्ट है और इसको हम बहुत ईजिली कॉन्सेप्चुअल तरीके से इसको हम पॉइंट आउट करते हैं, क्लियर करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो Glucose tolerance test है और मैंटॉक्स टेस्ट है, Glucose tolerance test या GTT, ये टेस्ट होता कब है, क्या ऑब्जेक्ट है इस टेस्ट का? एक्चुअली में हम इस टेस्ट से पता करते हैं कि हमारी जो बॉडी है उसके अंदर glucose को टॉलरेट करने की क्या कैपेसिटी है, कितना कैपेबल है वो glucose को टॉलरेट करने का। और इसका ऑब्जेक्ट है कि जैसे मान लो कोई ऐसा पेशेंट है जिसके अंदर हमें सिम्टम्स क्लियरली मिल नहीं रहे हैं, लेकिन हमें कुछ इंडिकेशंस मिल रहे हैं कि ये पेशेंट प्रोन टू diabetes की तरफ प्रोन है, क्योंकि चलाता है और एक गेस्टेशनल, बेसिकली Gestational diabetes में को डायग्नोज करने में बहुत हेल्प करता है। ऑब्जेक्ट क्या है, अगर मान लो कोई पेशेंट है उसको कुछ ऐसे सिम्टम्स, जैसे कि मान लो हिस्ट्री है उसको गेस्टेशनल फेज में वेट गेन की, बहुत ज़्यादा वेट गेन हो रहा है, या प्री हिस्ट्री है कोई बच्चा उसका चार केजी से ज़्यादा का बच्चा पैदा हुआ हो, तो ये सब उसके लिए है। इसमें हम क्या करते हैं कि जब पेशेंट को प्रिपेयर कैसे करते हैं, इसके लिए हम क्या करते हैं कि पेशेंट को हम पहले से ही तीन दिन पहले से ही बोल देते हैं कि carbohydrate डाइट अच्छे से ले, और उसके बाद जिस दिन पेशेंट का टेस्ट करना होता है उसके एक दिन पहले हम पेशेंट को बोलते हैं कि कम से कम वो पेशेंट बारह ट्वेल्व आवर्स का मिनिमम एट आवर्स होता है, ट्वेल्व आवर्स का वो फास्ट रखे, मतलब eight P M to eight A M. रात में वो कुछ खा पी के आठ बजे अपना रेस्ट करे और सुबह लगभग आठ, बारह घंटे का फास्टिंग की कंडीशन में हो, और कोई भी ऐसी चीज़ अवॉइड करे जो glucose को डिस्टर्ब कर सकता है बॉडी में, उन सब चीज़ों को अवॉइड करे। फिर पूरी रात फिर पूरी रात फास्टिंग के बाद पेशेंट हमारे पास आता है तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले उसके सैंपल को कलेक्ट कर लेते हैं। उसके सैंपल को हम कलेक्ट कर लेते हैं और उसकी रीडिंग हम कर लेते हैं फास्टिंग स्टेज में। उसके बाद हम glucose लोड देते हैं। Glucose लोड जो एडल्ट डोज है वो है 75 ग्राम, 75 ग्राम का एडल्ट डोज देते हैं, एडल्ट लोड glucose का देते हैं और two to two fifty to three hundred M L water में उसको देते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, फिर उसके बाद हर हाफ आवर पे, हर हाफ आवर पे उसका जो है हम सैंपल कलेक्ट करते रहते हैं और उसकी टेस्टिंग करते रहते हैं glucose लेवल की। और अगर Gestational diabetes की कंडीशन में टेस्टिंग करते हैं तो हम पहले, पह, सबसे पहले क्या करते हैं, पहले हम 50 ग्राम्स देते हैं और और अगर पेशेंट में glucose का लेवल 140 एम जी पर डी एल से ज़्यादा आ रहा है तो फिर दोबारा हम पेशेंट को हंड्रेड, हंड्रेड ग्राम्स हंड्रेड ग्राम्स वो दे देंगे, हंड्रेड ग्राम्स फिर दे करके शुगर दे करके, glucose दे करके फिर से उसकी टेस्टिंग करेंगे और उसके रिजल्ट का रिजल्ट को एक्सप्लेन करेंगे। याद रखना, फिर अब रिजल्ट आने के बाद हम क्या, क्या डायग्नोसिस बनाएंगे उसको समझते हैं। अगर किसी पेशेंट का glucose tolerance test या ग्लूकोज टॉलरेंस घटा हुआ है तो इसका मतलब है कि उसकी बॉडी, जो glucose उसके बॉडी में हमने दिया है उसको टॉलरेट करने की कैपेसिटी घट गई है, मतलब उसके पास इतना पर्याप्त इंसुलिन नहीं बन पा रहा है glucose को ग्लाइकोजन में चेंज कर दे। तो जब इसका मतलब है कि पेशेंट किस कंडीशन में है, diabetes मेलाइटस, उसके पास इंसुलिन की डिक्रीमेंट हो गया है, घट गया है इंसुलिन उसके पास, क्योंकि वो पेशेंट को किट glucose को टॉलरेट नहीं कर पा, पा रहा है। और अगर उसका ग्लूकोज टॉलरेंस बढ़ा हुआ है तो इसका मतलब उसके पास पर्याप्त इंसुलिन है, हाइपर इंसुलिनिज्म के केस में है पेशेंट। हमने पूरा चार्ट प्रिपेयर कर लिया, हमने टेस्टिंग के सिक्स सैंपल्स के चार्ट प्रिपेयर कर लिया। अब हम समझेंगे यहाँ पे, अगर फास्टिंग स्टेज में जब पूरी ओवरनाइट फास्टिंग के बाद पेशेंट आता है, पहली बार अगर हम सैंपल कलेक्ट करते हैं, अगर उसका ग्लूकोज लेवल 110 mg DL से कम आ रहा है तो नॉर्मल है, कोई कंडीशन नहीं है। लेकिन अगर 110 से 126 mg DL के बीच में उसका ग्लूकोज लेवल आ रहा है, फास्टिंग स्टेज की बात हो रही है, पहली बार जब मॉर्निंग में आता है पेशेंट, फर्स्ट सैंपल, तो फिर वो प्री, मतलब इसको कहते हैं आईजीटी, मतलब इम्पेयर्ड ग्लूकोज टॉलरेंस, मतलब वो कंडीशन आप प्री डायबिटीज़ का है, वो प्री डायबिटीज कंडीशन में प्रोन हो रहा है पेशेंट। और अगर 126 mg पर डीएल से ज़्यादा मिल रहा है हमके हमको फास्टिंग स्टेज में, तो पेशेंट डायबिटीज़ की डायग्नोसिस हम बना लेंगे। उसके बाद मेन जो डायग्नोसिस बनती है वो आफ्टर टू आवर्स बनती है। टू आवर्स के बाद हम सैंपल को देखेंगे। अगर पेशेंट में टू आवर्स के बाद 140 mg पर डीएल से कम आ रहा है ग्लूकोज टॉलरेंस, तो हम पेशेंट को नॉर्मल समझेंगे। अगर वह 140 से 200 mg पर डीएल के बीच में आ रहा है तो इसका मतलब पेशेंट आईजीटी में है, मतलब इम्पेयर्ड ग्लूकोज टॉलरेंस में है, मतलब वो पेशेंट जो है वो प्रोन टू डायबिटीज़ है। और अगर 200 mg पर डीएल से ज़्यादा हो रहा है पेशेंट का, तो हम डायग्नोसिस बना लेंगे कि डिसाइड कर लेंगे कि पेशेंट डायबिटिक है। हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे देखते हैं, आपको देते हैं। नॉर्मल GTT में हम बेसिकली जो मेन पॉइंट फोकस करेंगे वो टू आवर्स पे फोकस करेंगे। देखो मेन पॉइंट हम टू आवर्स पे फोकस कर रहे हैं, वैसे इन सबको हम कॉन्ट्रास्टिंग स्टडी करेंगे, लेकिन टू आवर्स देखो लगभग आ रहा है सेवेंटी एम जी पर डी एल के आसपास, मतलब हंड्रेड के नीचे है तो वो नॉर्मल है। मॉडरेट डायबिटिक कंडीशन में हम टू आवर्स पे देखेंगे पेशेंट को, ये देखो टू आवर्स पे, मतलब कि हमें फास्ट फास्टिंग में सेवेंटी फाइव आया था इसमें और टू आवर्स पे वो सेवेंटी, तो अब यहाँ पे देखो टू आवर्स, अगर हम मॉडरेट करेंगे, टू आवर्स पे देख रहे हैं, मॉडरेट कंडीशन में क्या होगा कि लगभग देखो मोर देन टू हंड्रेड है कंडीशन, तो मॉडरेट मतलब डायबिटिक है पेशेंट। सीवियर डायबिटिक कर्व में क्या होगा, टू आवर्स पे देखो ये लगभग थ्री हंड्रेड के ऊपर हो गया है, तो मतलब सीवियर कंडीशन ऑफ।